Hello student, standard six, subject Hindi, lesson number seven, बूझो तो जाने, पहेलिया, exercise. Take your Hindi text book and your notebook. Text book page number forty four, lesson number seven, बूझो तो जाने। यहाँ पर हमें पहेलियाँ दी है, हमें उन्हें पहचानना है और बताना है कि वो कौन है। फर्स्ट, फल देकर सफल हुए हैं, हरियाली फैलाते हैं, फूल फली जड़ छाल बीज दे सबको सुखी बनाते हैं। ये अपने बारे में बता रहे हैं कि हम सबको फल देते हैं, सबको फल देने में ही हमारे जीवन में की सफलता है। हम हरे भरे हैं और हरियाली फैलाते हैं। अपने फूल, कलियाँ, जड़, छाल और बीज देकर हम सबको खुश करते हैं। तो वो कौन है पहचानिए, वो है वृक्ष। सेकंड, पत्थर का वन ऊंचा है मन, उगते पेड़ घने सारे, नदियों झरनों के उद्गम हम भूतल के हैं रखवाड़े। ये हमें बता रहे हैं कि हम हमें आप पत्थरों का जंगल कह सकते हैं। हमारा मन बहुत विशाल है, हम पर बहुत से पेड़ उगते हैं, पौधे उगते हैं, हम पर हमसे नदियाँ और झरने निकल के जाती है। उद्गम स्थान यानी जन्म स्थान, हमसे नदियों और झरनों के जन्म स्थान है। हम धरती की रक्षा करते हैं। तो वो कौन है? वो है पहाड़। पहाड़ के ऊपर बहुत सारे पेड़ पौधे उगते हैं, वहाँ से झरने बहते हैं, नदियाँ बहती हैं, तो वो नदियों के और झरनों के उद्गम स्थान है। थर्ड नंबर का, स्वयं न पीती प्यासी रहती, देती जग भर को पानी, खेत सींचती नाव चलाती, बहती हूँ मैं मनमानी। मैं अपना पानी स्वयं नहीं पीती हूँ, मैं खुद प्यासी रहकर पूरे संसार को अपना पानी देती हूँ। मेरे पानी से खेतों की सिंचाई होती है, मेरे पानी में नाव चलती है, मैं अपने मन मुताबिक चलती रहती हूँ और बहती रहती हूँ। तो वो कौन है? वो है नदी। Page number forty five.
तन है मेरा हरा भरा, रस से रहता सदा भरा, भीतर से मैं हूँ लाल, प्यास बुझाकर पूछूँ हाल। तन यानी शरीर, मेरे शरीर का रंग हरा है, मैं अंदर से लाल रंग का हूँ और हमेशा रस भरा रहता हूँ। मेरे अंदर बहुत सारा रस भरा होता है और सबकी मैं प्यास भी बुझाता हूँ। गर्मी में सबसे पहले लोग मेरे से अपनी प्यास बुझाते हैं और मैं उनका हाल पर हाल चाल पूछता हूँ कि आप कैसे हैं। तो वो कौन है जो हरे रंग का है और अंदर से लाल है? वो है तरबूज। हम दोनों हैं पक्के मित्र, करते रहते काम विचित्र। पांच पांच सेवक है साथ, लेकिन करते कभी ना बात। हम दोनों पक्के मित्र हैं, हम विचित्र यानी अनोखे काम करते हैं, हम बहुत सारे काम करते रहते हैं। हमारे पांच पांच सेवक है, हम दोनों के पांच पांच सेवक हैं, लेकिन वो आपस में कभी भी बात नहीं करते हैं। कौन है वो? वो है हमारे हाथ। हमारे हाथ में पांच उंगलियां होती है और हाथों से हम कई काम करते हैं। और इसके बाद है, कभी हूँ पतला कभी हूँ मोटा, कभी गेंद जैसा हूँ, मेरी कोई बहन नहीं है पर बच्चों का मामा हूँ। मैं कभी पतला रहता हूँ, कभी मोटा हो जाता हूँ और मेरा आकार गेंद जैसा है, मतलब कि बॉल जैसा है और मेरी कोई बहन नहीं है, लेकिन सारे बच्चे मुझे मामा बुलाते हैं, मैं सबका मामा हूँ। तो वो कौन है? वो है चंदा मामा, चांद। बड़े सवेरे उठती हूँ मैं, सैर गगन की करती हूँ मैं, आलस सुस्ती तनिक न करती, हर हरदम ही कुछ करती हूँ मैं। मैं सुबह जल्दी उठ जाती हूँ, आकाश की सैर करती हूँ। मैं ज़रा सा भी सुस्ती यानी कि वो थोड़ा सा भी आलसपन नहीं करती है और हमेशा कुछ ना कुछ करती रहती है। तो वो कौन है? वो है गोरैया यानी स्पैरो।
पेज नंबर फोर्टी सिक्स जिसके ऊपर अभ्यास दिया है, हम टेक्स्ट बुक में करेंगे, उसके बाद नोटबुक के अंदर कॉपी करेंगे। नंबर वन, वाक्य में कुछ फल और सब्जियों के नाम हैं, उन्हें ढूंढकर उदाहरण के अनुसार लिखिए। उधर आ मत जा। यहाँ पर सेंटेंस के अंदर एक फल का नेम छुपा हुआ है। एग्जाम्पल में आपको आंसर दिया है आम। यहाँ पर आ एंड म यानी वर्ड है आम। नंबर ब, अंदर आ लू लग जाएगी। तो यहाँ पे एक सब्जी का नेम है, वो कौन है? आलू। यहाँ पर आपको सेकंड बॉक्स में आलू लिखना है। जयपाल कल आया था। इसके अंदर कौन सा नेम है? फल है या सब्जी है? एक सब्जी का नेम है पालक। जई पाल और यहाँ पे कल का फर्स्ट लेटर क, पालक। ड, संतराम आ गया। यहाँ पर फल या सब्जी दोनों में से किसका नेम है? एक फल का नेम है संतरा। शैलजा मुनमुन से मिली। यहाँ पर भी एक नेम है, ढूंढिए। जामुन। फैला हुआ काम अब सिमट रहा है। इस सेंटेंस के अंदर फल या सब्जी दोनों में से कौन सा नेम है? एक सब्जी का नेम है मटर। इस तरह से उसका आंसर आपको लिखना है। आम, आलू, मटर, सॉरी, आम, आलू, पालक, संतरा, जामुन, मटर। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू, चित्र पहेलियाँ ध्यान से देखो और बताओ यहाँ कौन-कौन से प्राणी पक्षी चित्रित है। यहाँ पर पिक्चर के अंदर बहुत सारे एनिमल एंड बर्ड्स दिए हुए हैं, आपको उनके नेम पहचान कर लिखने हैं। टेक्स्ट बुक में पिक्चर के बाजू पे यहाँ पर लिख सकते हैं। पहचानिए ये कौन-कौन है। यहाँ पर हाथी है, एनिमल में हाथी, उसके बाद ऊंट, उसके बाद भैंस है, इसके बाद मगर है, उसके बाद लोमड़ी है, कछुआ है, कुत्ता है और हिरन भी है। इसके बाद बर्ड्स के नेम भी आपको ढूंढकर एक बॉक्स के एक साइड पे लिखना है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर थ्री, इन शब्दों को वाक्य में प्रयोग कीजिए। आपको वर्ड दिए हैं, उनके सेंटेंस बनाकर लिखने हैं, जैसे कि पर्वत, हिमालय ऊंचा पर्वत है। इसके बाद नंबर वन पर है पेड़। पेड़ हमें फल देते हैं। नदी, गंगा पवित्र नदी है। आम, आम फलों का राजा है। हाथ, खाने से पहले हाथ धोने चाहिए। मकान, यह नया मकान किसका है? खिलौना, माँ बच्चे के लिए खिलौना लाई। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर, आठ अंतर बतलाओ जल्दी दिखाओ अपनी अक्लमंदी। यहाँ पर आपको दो पिक्चर्स दिए हैं, दोनों पिक्चर सेम है लेकिन उसमें आठ डिफरेंस है, वो आपको ढूंढकर सर्कल करना है। क्वेश्चन नंबर फाइव, पढ़कर कोष्टक में उचित शब्द लिखिए। किसी को जानने के लिए कहना, हम किसी को जाने के लिए कहेंगे तो उसके लिए एक ही वर्ड लिखना है, एक ही लेटर लिखना है, तो क्या लिखेंगे? जा। नंबर टू, जीवन प्राण, उसका दूसरा मीनिंग क्या रहेगा? जान। राजा जनक की पुत्री, यानी उनका नेम रहेगा जानकी। जा, जान, जानकी। प्राणी, पशु, जीवधारी, यहाँ पर कौन सा वर्ड रहेगा? जीव सृष्टि। क्वेश्चन नंबर सिक्स, नीचे दी गई वर्ग पहली में से सार्थक शब्द ढूंढकर लिखिए। दिए गए क्रॉसवर्ड के अंदर आपको वर्ड्स ढूंढने हैं और उसे सर्कल करना है। वर्ड्स ढूंढकर सर्कल कीजिए। इसके बाद स्वाध्याय क्वेश्चन नंबर वन, वर्ग पहली भरिए। यहाँ पर आपको एक कोर्स वर्ड दिया है और उसके लिए आपको संकेत बाएँ से दाएँ, संकेत ऊपर से नीचे आपको वर्ड दिए हैं, उसके लेटर आपको गैस करके लिखने हैं। फर्स्ट, नए ज़माने का आजकल का, जो नए ज़माने का है आजकल का है, तो उसे क्या कहेंगे, वो आपको यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर लिखना है। चार लेटर आएँगे टोटल, तो गैस कीजिए वहाँ पे कौन सा वर्ड आएगा। वर्ड आएगा आधुनिक, आ धु नी क। और दूसरी ओर नंबर वन ऊपर से नीचे, यहाँ पर नंबर वन है जो वर्ड ऊपर से नीचे आएगा, तीन लेटर का वर्ड है, उल्लास, खुशी, हर्ष। तो उसके रिगार्डिंग दूसरा वर्ड क्या रहेगा, जो स्टार्ट होगा आ से, आनंद। आपको इस तरह से सारे वर्ड पहचान कर आंसर लिखने हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू, उचित स्थान पर विराम चिन्ह लगाइए। फर्स्ट क, आप क्या खाएंगे? ये एक क्वेश्चन है तो हमें क्वेश्चन मार्क करना है, आप क्या खाएंगे? क, माँ ने पूछा, फिर हमें अल्प विराम डालना है। नन्ही बेटी तुम कहाँ रह गई थी? ये सेंटेंस माँ बोल रही है, इसीलिए यहाँ पे अवतरण चिन्ह डालना है, और वो क्वेश्चन पूछ रही है इसीलिए यहाँ पे क्वेश्चन मार्क आएगा। ग, छी कितना गंदा पानी है। यहाँ पे हमें दो डॉट करने हैं और उद्गार चिन्ह करना है। मेरी पुस्तक का नाम रामायण है। यहाँ पर हम एक अवतरण चिन्ह करेंगे। यहाँ पर पुस्तक का नाम रामायण बताया गया है और हमें फुल स्टॉप भी करना है। वाह कितनी अच्छी किताब है। यहाँ पर हमें उद्गार चिन्ह करने हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, समान तुक वाले शब्द बनाइए और लिखिए। यहाँ पर आपको एक एग्जाम्पल दिया है, खाना, राइमिंग वर्ड बना के लिखने हैं। भाना, गाना, नाना, दाना। तन, मन, धन, वन, फन। रानी, नानी, धानी, पानी, जानी। इसी तरह से आपको दूसरे वर्ड बना के अपनी नोटबुक के अंदर लिखना है। क्वेश्चन नंबर फोर, आपके घर में या आसपास कोई ना कोई पेड़ होगा, उसके बारे में कुछ वाक्य लिखिए। आपके घर के आसपास कोई ना कोई पेड़ होगा, जैसे कि नीम का पेड़ होगा, बरगद का होगा, पीपल का पेड़ होगा, तो उसके बारे में आपको लिखना है। क्वेश्चन नंबर फाइव, नीचे दिए गए वाक्यों में से विशेषण शब्द छांटकर बॉक्स में लिखिए।
उदाहरण, शिल्पा भोली भाली लड़की है। यहाँ पर भोली भाली विशेषण है जिसे बॉक्स में लिखा है। कक्षा में चार बच्चे बैठे हैं, तो इसमें विशेषण कौन सा है? कक्षा में बच्चे बैठे हैं, लेकिन कितने बैठे हैं? चार, मतलब कि वो विशेषण है, तो यहाँ पे हमें लिखना है चार। नीम की पत्तियाँ कड़वी लगती है। नीम की पत्तियाँ कैसी लगती है? कड़वी, तो वो उसका विशेषण है कि नीम की पत्तियाँ कड़वी होती है। नदी में काला पानी है, तो यहाँ पे पानी कैसा है? काला, तो काला विशेषण है। यह किताब मेरा भाई लाया है। यहाँ पर किताब के बारे में बताया गया है कि यह किताब, तो यहाँ पर विशेषण है यह। गिलास में थोड़ा सा शरबत डाला है, गिलास में कुछ है तो क्या है? शरबत, और वो शरबत कितना है? थोड़ा सा, तो थोड़ा सा विशेषण है। हमारी पाठशाला में बड़ा बगीचा है। यहाँ पर बगीचा है वो कैसा है? बड़ा, तो वो विशेषण है। बाजार में पके केले मिलते हैं। बाजार में कैसे केले मिल रहे हैं? पके हुए, तो पके वर्ड विशेषण है। इस तरह से आपको विशेषण के आंसर बॉक्स के अंदर, टेक्स्ट बुक के अंदर ही लिखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स, चित्र में रंग भरिए और चित्र के बारे में कुछ विचार भी व्यक्त कीजिए। यहाँ पर जो पिक्चर दिया है उसमें आपको क्रेयॉन्स कलर से कलर करना है और उसके बारे में बताना है कि ये पिक्चर कौन सा है। आपको पिक्चर में क्या दिख रहा है? इस चित्र के अंदर एक किसान है जो ट्रैक्टर चला रहा है। तो किसान ट्रैक्टर में अपना फसल की बोरियां भरकर लेकर जा रहा है, मतलब कि उसके खेत में फसल हो गई है, अभी वो उस फसल को बोरी में भरकर लेकर जा रहा है। इन बोरियों में उसके खेत में पैदा हुई फसल है। खेत के आसपास पक्का कुआँ है, यहाँ पे खेत दिख रहे हैं, एक कुआँ है। खेत में ही किसान का छोटा सा घर है, खेत के आसपास ही उसका घर है। यह चित्र सूचित करता है कि हमारे राज्य में कृषि उद्योग का अच्छा विकास हुआ है, किसान सुखी और समृद्ध हुए हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, शब्दों को कोश के क्रम में लिखिए। यहाँ पर जो वर्ड दिए हैं, उन्हें हमें शब्दकोश के क्रम में लिखना है। जैसे कि क से ज्ञ तक के लेटर में सबसे पहला लेटर कौन सा आता है? पेड़, चिड़िया, कांटा, नदी, पानी, पक्का, पतला, पूजन। तो इन वर्ड के अंदर कौन सा लेटर है जो हमारे स्वर और व्यंजन में फर्स्ट आ जाएगा? तो वर्ड रहेगा फर्स्ट कांटा। तो आपको यहाँ पे सर्कल में लिखना है कांटा। उसके बाद आएगा चिड़िया, नदी, पक्का, पतला, पानी, पूजन, पेड़। Homework copy page number copy page number forty six forty seven जिसके ऊपर question number one five and six जो हमने टेक्स्ट बुक में कॉपी कंप्लीट किए, वो आपको नोटबुक में कॉपी करने हैं। उसके बाद स्वाध्याय के question question number one to four जो टेक्स्ट बुक के पेज नंबर forty eight forty nine के ऊपर है, वो आपको नोटबुक के अंदर कॉपी करने हैं। Thank you bye.